हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी? और भाई मेरा नाम है तनवीर, मैं मेरठ के एक छोटे से गांव में रहता हूं। तो मैं आज बात करूंगा YouTube channel बनाने के फायदे कि क्या-क्या फायदे हो सकते हैं YouTube channel बनाने के फायदे। तो सबसे पहला फायदा क्या है YouTube channel बनाने का, जो हर एक इंसान सोचता है, वो है अर्निंग। अर्निंग एक सबसे अच्छा फायदा है YouTube channel बनाने का। पर अगर आप फर्स्ट टाइम YouTube पर काम कर रहे हो तो आपके लिए अर्निंग के बारे में सोचना शायद मेरे हिसाब से अच्छा नहीं होगा, क्योंकि अभी आपको स्टार्टिंग में YouTube के बारे में कुछ पता नहीं होगा कि उसका एल्गोरिथम कैसे है और वो किस टाइप से काम करता है। तो आप बिल्कुल भी अर्निंग के बारे में सोच के YouTube पर मत आइए, क्योंकि 90% लोग अर्निंग के बारे में सोचकर ही YouTube पर आते हैं। पर बाद में क्या होता है, ये रियलिटी है, ये सच्चाई है जो मैं आपको बता रहा हूँ, वो YouTube छोड़ के चले जाते हैं और 85% बंदे YouTube छोड़ के चले जाते हैं क्योंकि वो अर्निंग नहीं कर पाते YouTube पर। तो भाई सबसे बड़ा फायदा अर्निंग भी है और सबसे बड़ा नुकसान भी अर्निंग है, क्योंकि अर्निंग को लेकर ही वो YouTube पे आते हैं और अर्निंग को ही वो जब नहीं होती उनकी तो छोड़ के वो चले जाते हैं। तो ये फायदा भी हो सकता है और नुकसान भी हो सकता है। दूसरा सबसे बड़ा फायदा क्या है YouTube पर? सबसे बड़ा फायदा ये है कि आपका जो आ, स्किल है, आपकी बोलचाल है, वो सब कुछ बहुत ही अच्छा हो जाएगा, ये गारंटी है। सेकंड, जो YouTube बनाने का सबसे बड़ा फायदा मेरे को लगा वो है स्किल, मतलब आपकी बोलचाल का तरीका। तो आप क्या होता है कि आप YouTube channel पे आओगे, अपनी वीडियो बनानी स्टार्ट करोगे, तो सबसे पहले आपके सामने क्या प्रॉब्लम आएगी, आप कैमरे के सामने बोल ही नहीं पाओगे। ये स्टार्टिंग में मेरे साथ भी हुआ है और अभी भी थोड़ा बहुत आता है, क्योंकि मैं एक हूँ अभी एक नया यूट्यूबर। तो अगर आप कैमरे के सामने कंटिन्यू अपनी वीडियो बनाते रहोगे तो आपकी एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी बोलचाल की, आप अच्छे से बोल चाल का तरीका आपका सुधर जाएगा। और जब आप किसी एक अनजान या नए आदमी से फर्स्ट टाइम करोगे बात तो आपका उसमें भी थोड़ा प्रभाव पड़ता है। तो ये भी एक अच्छा YouTube channel बनाने का फायदा हो सकता है। तो अब आते हैं तीसरे फायदे की फायदे की तरफ। तीसरा फायदा YouTube channel बनाने का क्या हो सकता है? पॉपुलैरिटी, आपको लोग बाग जानेंगे, ये तीसरा फायदा है। चौथा फायदा क्या है? आप अपने दिल की बात लोगों से शेयर कर पाओगे, ये भी एक अच्छा फायदा है। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही काफी, और बहुत जल्दी मैं आपके लिए एक वीडियो लेके फिर आऊंगा। और दोस्तों मैं फिलहाल अपने <laughs> पहली वीडियो की तरह अपने खेतों पर घूम रहा हूँ। भाई बैकग्राउंड में देख सकते हो यही हमारे खेत हैं। और भाई मैं खेतों पे इसलिए अपनी वीडियो ज़्यादा शूट करता हूँ, उसका क्या रीज़न है, एक तो नॉइस बैकग्राउंड में नहीं रहता, मेरे घर पे बहुत ज़्यादा नॉइस आता है बैकग्राउंड में, इसलिए मुझे अपने खेतों पर आकर अपनी वीडियो को शूट करना पड़ता है। तो भाई अभी फ़िलहाल टाइम हुआ है शाम के शायद साढ़े चार बज चुके हैं, सूरज भी देख सकते हो आप। तो मैं बहुत जल्दी आपके लिए एक नई वीडियो लेके हाजिर होऊंगा।